हमारे एक गुरुजी हैं, कहते हैं, हमारे गुरुजी हैं, कहते हैं कि बेटा मांस खाने वाले कौन होते हैं? मांस खाने वाला कौन? राक्षस, दानव, मानव नहीं, दानव। तो जो मांस खाते हैं, जो मदिरा का सेवन करते हैं, जो जीव की हत्या करके खाते हैं, जीवों का हत्या करते हैं, जो कि उनके अंदर भी वही जीव है जो तुम्हारे अंदर है। वो अपने कर्मों से उनको पक्षी बना दिया गया है, जीव जंतु बना दिया, उनको मार के उनको भी जीने का एक हक है, उनका भी अधिकार है जीने का। उनके अधिकारों को क्यों छीन रहे हो? मानव कहता है कि मेरे अधिकारों की बात है, मेरी मानव अपनी अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ता है, धरने देता है। ये बताइए, ये जीव जंतु जो है वो किसके लिए, किसके यहाँ धरने दें? उनका भी तो अधिकार है, उनका भी तो हक बनता है कि हम भी इस शहर में, इस गांव में, इस भारत देश में जीवित रहें। यहाँ तक मैं बताऊं कि कुछ लोग ऐसे हैं जो पक्ष पशु पक्षी के साथ साथ गाय को भी काट के खा रहे हैं, बैल को भी काट के खा रहे हैं, सुअर तक काट के खा रहे हैं। क्या हो गया है इस मानव जीवन में? गुरुजी कहते हैं कि बेटा ये जो है एक कलिकाल की बात है। कलिकाल जो है किसी को नहीं छोड़ता। एक दिन ऐसा आएगा, एक दिन ऐसा आएगा कि मानव मानव को ही खाएगा। एक कलयुग की बात है। गुरु जी कहते हैं एक दिन ऐसा आएगा कि मानव मानव को काट कर खाएगा। और यही पक्षी, चील कौवे, गाय भैंस बकरियां जो हैं, इनकी बात ही छोड़। ये भी देखेंगे कि कैसे मानव थे, भगवान ने कैसे मानव के बनाया था कि आज मानव हमें नहीं पा रहे हैं, पशु पक्षियों को नहीं पा रहे हैं, तो आज अपने ही जाति बिरादरी अपने मानव को ही खा रहे हैं। राक्षस तो सही हैं, दानव तो सही हो जाएंगे, लेकिन मानव को क्या उपाधि दी जाए? तो भाइयों, ये खान पान जो है, जैसा रहन सहन है वैसी प्रवृत्ति होती है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि अपने रहन सहन, अपनी प्रवृत्ति को थोड़ा सा चेंज करिए।